Hello everyone, welcome to our YouTube channel U V S classes. देखिए, आज हम करने वाले हैं excellence school entrance exam part three. जैसा कि आपको पता होगा कि हमारे दो पार्ट हो चुके हैं जनरल नॉलेज हिस्ट्री के, और ये हमारा थर्ड पार्ट है क्लास नाइन्थ के लिए। अगर आपने वो दोनों वीडियो नहीं देखी है तो आप देख सकते हैं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उसकी लिंक मिल जाएगी। तो हम स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा है forty one. In which region of India was the Firdausi order of Sufism popular? India का ऐसा कौन सा पार्ट था जिसमें फिरदौसी टाइप का जो सूफी पॉपुलर हुआ? सूफीज्म में देखें हम जो बोल सकते हैं एक गाने का स्टाइल भी होता है सूफी, और जो प्रे करते हैं हम वो भी होता है। इन एंड अराउंड दिल्ली, तो इसका सही आंसर होगा दिल्ली में और उसके आसपास के इलाकों में। हमारा अगला क्वेश्चन है, the Bhakti movement was first organise by. देखिए जो भक्ति मूवमेंट है वो किसने सबसे पहले चलाया था? तो आंसर होगा रामानुजाचार्य। रामानुजाचार्य ने सबसे पहले भक्ति मूवमेंट चलाया था। इसके आगे चलते हैं, Tulsidas wrote Ramcharitmanas during reign of. तो देखिए क्वेश्चन हमारा है कि तुलसीदास ने जो रामचरितमानस लिखी थी वो किस टाइम के लिखी थी या किसके टाइम पर लिखी थी? तो अकबर, जो उस वक्त अकबर का शासन था उस टाइम पे लिखी गई थी। आगे चलते हैं, विच सूफी संत दरगाह is at Ajmer. Ajmer में किसकी दरगाह है? तो मोइनुद्दीन चिश्ती की है। आगे चलते हैं, Babur laid the foundation of Mughal empire in 1526 by defeating. देखिए बाबर जो था उसने मुगल साम्राज्य की नींव रखी थी 1526 में। तो किसको हराया था उन्होंने? तो इसने इब्राहिम लोदी को हराया था। आगे चलते हैं, व्हेन अकबर वाज यंग, जब अकबर यंग था, हिज गार्डियन वाज, तो उसका गार्डियन कौन था, इसका रक्षक या फिर संरक्षक कौन था? तो कौन था? बैरम खां। आगे चलते हैं, Timur invaded India during the reign of. देखिए जो तैमूर जो एक आतंकवादी था उसने इंडिया पर हमला कब किया था? तो किस टाइम पे किया था? नसीरुद्दीन महमूद के टाइम पर। आगे चलते हैं, the Delhi Sultanate virtually ended due to invasion of. देखिए यहाँ पर लिखा है कि जो दिल्ली सल्तनत पूरी तरह से खत्म होने की कगार पर थी, तो कब खत्म हुई थी? नादिर शाह ने जब हमला किया था जब। तो इसका आंसर होगा नादिर शाह। आगे चलते हैं, which battle was fought in A D eleven ninety two.
1192 में, ग्यारह सौ बानवे में कौन सी लड़ाई लड़ी गई थी? तो सेकेंड बैटल ऑफ तराइन। देखिए तराइन का जो दूसरा जो युद्ध हुआ था वो ग्यारह सौ बानवे में हुआ था। इसी से रिलेटेड एक और क्वेश्चन है कि जो फर्स्ट बैटल जो हुआ था तराइन का प्रथम युद्ध, वो कब हुआ था? ग्यारह सौ इक्यानवे में, इसके जस्ट एक साल पहले। तो यही हमारा क्वेश्चन है, which battle was fought in AD eleven ninety one. ग्यारह सौ इक्यानवे में कौन सा युद्ध लड़ा गया था? तो first battle of Tarain, Tarain का पहला युद्ध। आगे चलते हैं। Who wrote Tughlaq Nama? Tughlaq Nama जो बुक है वो किसने लिखी थी? तो ये इसका सही आंसर होगा अमीर खुसरो, कि अमीर खुसरो ने लिखी थी। आगे चलते हैं। India was invented by Timur in. अब जैसा कि मैंने आपको बताया था कि तैमूर ने जो भारत पर आक्रमण किया था वो कब करा था? तो 1398 एडी। और उस वक्त हमारा जो शासन या फिर हम उस बोल सकते हैं कि उस वक्त का जो राजा था वो कौन था, या अपन ने अभी देखा था। आगे चलते हैं। Hampi is situated on the northern bank of, तो यहाँ पर लिखा है कि हम्पी जो अभी कर्नाटक में है वो कौन सी नदी के किनारे पर था? नॉर्दर्न बैंक ऑफ, तो तुंगभद्रा नदी जो है वहाँ पर कर्नाटक में, तो तुंगभद्रा रिवर। आगे चलते हैं। 54, the capital of Bahmani kingdom was, जो बहमनी राज्य था उसकी राजधानी क्या थी? तो उसकी राजधानी थी गुलबर्ग। आगे चलते हैं। The Bahmani kingdom was founded by, देखिए बहमनी जो राज्य था उसकी स्थापना किसने की गई थी? तो हसन ने की थी। आगे चलते हैं। Who built Char Minar? Char Minar किसने बनाया था? तो कुली कुतुब शाह ने ये बनवाया था। आगे चलते हैं। Who wrote Bijak? देखिए बीजक एक बुक है जो कि कबीरदास ने लिखी है, लेकिन कबीरदास पढ़ना लिखना नहीं जानते थे, तो उनके जो शिष्य थी, शिष्य थे उन्होंने लिखी थी ये बुक। आगे चलते हैं। तुलसीदास वॉज कंटेम्प्ररी ऑफ, मतलब तुलसीदास जी जो थे वो किसके समकालीन थे? तो वो किसके थे? अकबर के समकालीन थे, मतलब उन्हीं के टाइम पर थे। आगे चलते हैं। Goa was captured by Portuguese. देखिए गोवा पर जो पुर्तगीज लोगों ने अपना अधिकार कर लिया था तो वो कब क्या था? एडी 1510, मतलब 1510 में किया था। अब इस वीडियो का हमारा सबसे लास्ट क्वेश्चन होगा। देखिए क्या लिखा है यहाँ पर, Who laid the foundation of Portuguese power in India? तो इसका आंसर होगा अल्फांसो द एल्बुकर्क। देखिए ये जो एक पोर्टुगीज नेम है इसलिए यहाँ पर हमें हो सकता है थोड़ा सा अजीब लगे, लेकिन इसका सही आंसर यही होगा अल्फांसो द एल्बुकर्क। ठीक है, ये हमारे सारे क्वेश्चन हो चुके हैं जो हमें आज 20 क्वेश्चन करना थे। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.